तलाशी के दौरान लगभग एक करोड़ की नकदी, जिसकी अभी गिनती चालू चल रही है, और इसमें जेवरात लगभग सत्ताईस लाख पचासी हज़ार के जेवरात मिले हैं। तो ये नीचे ही ये रिश्वत की राशि ले रहे थे और उसको रिश्वत की राशि लेते हुए दो लाख रुपए रंगे हाथों पकड़े गए हैं। रंगे हाथों गिरफ्तार हुए हैं तो गिरफ्तारी ही कही जाएगी।
इस वक्त की बड़ी खबर bihar की राजधानी patna से है, जहां एक बार फिर से निगरानी विभाग ने बड़ी कार्रवाई की है और एक भ्रष्ट अधिकारी को रंगे हाथ रिश्वत लेते हुए दबोचा है और ये गर्दनी बाग के उनके निजी कार्यालय में रिश्वत लेते हुए वो पकड़े गए हैं, जिसके बाद उनके घर पर छापेमारी की गई निगरानी अन्वेषण ब्यूरो द्वारा और लगभग करोड़ों रुपए की जो नकद राशि है वो निगरानी विभाग ने बरामद की है और लगातार जो कार्रवाई है वो चल रही है। ये संजीत कुमार जो एग्जीक्यूटिव engineer है भवन निर्माण विभाग के, उनके ये उनका ये निजी कार्यालय है जहां वो रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ पकड़े गए, जिसके बाद उनके निजी आवास जो इसी बिल्डिंग में ऊपर है, फ्लैट नंबर 204, उस पर निगरानी विभाग ने हाउस सर्च किया, छापेमारी की और उसमें करोड़ों रुपए की जो नकद राशि है वो बरामद की गई। साथ ही साथ सोने चांदी के कई जेवरात भी जो है वो भी बरामद किए गए हैं। और इसको लेकर क्या कुछ जानकारी दे रहे हैं निगरानी विभाग के डीएसपी पवन कुमार, पहले आप वो सुने। क्या कार्रवाई की गई
ये विजिलेंस इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो patna के द्वारा ये कार्रवाई की गई है निगरानी टीम के द्वारा। इसके प्रभारी के रूप में मैं डीएसपी पवन कुमार और साथ में बारह लोगों की टीम है, जिसमें डीएसपी समीर चंद्र झा और अन्य इंस्पेक्टर और सिपाही लोग हैं। ये कार्रवाई एक ग्लोबल एजेंसी के स्टाफ के द्वारा कंप्लेन के आधार पर किया गया था, जिनसे बिल भुगतान के लिए दो लाख रुपए रिश्वत की राशि की मांग की गई थी। ये इनका executive engineer Sanjeet Kumar building construction department Patna में पोस्टेड हैं और ये इनका नीचे देख रहे हैं फ्लैट, ये इनका आवास है, ऑफिस है और ऊपर में इसमें 204 में उनका अपना आवास है। तो ये नीचे ही ये रिश्वत की राशि ले रहे थे और उसको रिश्वत की राशि लेते हुए दो लाख रुपए रंगे हाथों पकड़े गए हैं। उसके पश्चात टीम के द्वारा ये फ्लैट और ऊपर 204 की तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान लगभग एक करोड़ की नकदी, जिसकी अभी गिनती चालू चल रही है और इसमें जेवरात लगभग सत्ताईस लाख पचासी हज़ार के जेवरात मिले हैं और बैंक पासबुक के कागजात वगैरह मिले हैं। अभी कार्रवाई जारी है। रंगे हाथों गिरफ्तार हुए हैं तो गिरफ्तारी ही कही जाएगी।
सीधे तौर पर पवन कुमार ने बताया कि शिकायत, उनके खिलाफ शिकायत मिली थी और उसके आधार पर छापेमारी की गई, जिसमें वो दो लाख रुपए रिश्वत ले, लेते हुए रंगे हाथ पकड़े गए हैं। उसके बाद उनके आवास पर छापेमारी की गई, जिसमें लगभग एक करोड़ रुपए जो नकद है वो बरामद किए गए। साथ ही साथ सोने चांदी के कई जेवरात जो है वो भी निगरानी विभाग के हाथ लगे हैं और लगातार जो कार्रवाई है वो जारी है।
ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें TheHdNews के साथ और देखते रहें the HD news.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।